देश में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी FDI में पिछले 6 सालों में पहली बार 2018-19 में गिरावट दर्ज की गई है। टेलीकॉम, फार्मा और दूसरे क्षेत्रों में विदेशी निवेश में गिरावट से FDI 1% गिरकर 4,437 करोड़ डॉलर यानी 3.08 लाख करोड़ रुपए रह गया है। DPIIT के ताजे आंकड़े से ये जानकारी सामने आई है। DPIIT के आंकड़ों के मुताबिक इससे पहले 2017-18 में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के जरिए 4,485 करोड़ डॉलर आए थे। 2012-13 के बाद से FDI में लगातार बढ़त हो रही है। इससे पहले 2012-13 में विदेशी निवेश में भारी गिरावट दर्ज की गई थी और उस समय विदेशी निवेश 36% गिरकर 2,242 करोड़ डॉलर यानी 1.56 लाख करोड़ रुपए रह गया था। इससे पहले 2011-12 में यह आंकड़ा 3,512 करोड़ डॉलर यानी 2.44 लाख करोड़ रुपए था। 2012-13 के बाद से FDI में लगातार इजाफा हो रहा है और 2017-18 में यह रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया था।
इनफ्लो में कुछ कमी आई है। तकलीफ की बात यह है कि उन सेक्टर्स में कमी आई है जहां FDI बहुत रिक्वायर्ड है। आज कंट्री की ग्रोथ के लिए, कंट्री के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए FDI की बहुत बहुत रिक्वायरमेंट है।
DPIIT के आंकड़ों के मुताबिक 2018-19 में टेलीकॉम, निर्माण विकास, फार्मा और बिजली क्षेत्रों में FDI निवेश में पिछले साल के मुकाबले काफी गिरावट आई है। टेलीकॉम सेक्टर में FDI 2018-19 में 267 करोड़ डॉलर यानी 18.58 हजार करोड़ रुपए रहा, जो कि 2017-18 में 621 करोड़ डॉलर यानी 43.20 हजार करोड़ रुपए रहा था। निर्माण विकास में FDI 54 crore dollar यानी 3.76 करोड़ डॉलर रुपए से घटकर 21.3 करोड़ डॉलर यानी 1.48 हजार करोड़ रुपए रहा। फार्मा में FDI 100 करोड़ डॉलर यानी 6.96 हजार करोड़ रुपए से गिरकर 26.6 करोड़ डॉलर यानी 1.85 हजार करोड़ रुपए और बिजली क्षेत्र में 162 करोड़ डॉलर यानी 11.27 हजार करोड़ रुपए से घटकर 110 करोड़ डॉलर यानी 7.65 हजार करोड़ रुपए रह गया। जानकारों का मानना है कि इन सेक्टर्स पर बीते कुछ वक्त में खासी मार पड़ी है। ऐसे में यहां पर FDI में कमी दर्ज की गई है।
इंफ्रास्ट्रक्चर में डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है, banking, financial sector, construction sector, तो आगे की ग्रोथ में अच्छा यहाँ पर उनको रिटर्न मिल सकता है और FIIs उन्हीं सेक्टर में पैसे लगाते हैं जिन सेक्टर में अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं।
अगर बात करें उन सेक्टर्स की जहां पर विदेशी निवेश में बढ़ोतरी हुई है तो उनमें शामिल हैं सर्विस सेक्टर, जहां पर 9.15 अरब डॉलर बतौर FDI आए, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर में 6.41 अरब डॉलर और ट्रेडिंग में 4.46 अरब डॉलर FDI के तौर पर आए। ऑटोमोबाइल सेक्टर में 2.62 अरब डॉलर की FDI शामिल हैं। लेकिन जिन सेक्टर्स को ज्यादा FDI मिली थी उनके मुकाबले FDI कमी वाले सेक्टर्स ज्यादा तादाद में रहे।
ऐसे में कुल जमा FDI 6 साल बाद कम हो गई। अब नई सरकार बजट के जरिए इस मुश्किल को दूर करने पर भी काम कर सकती है।